नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Zee Punjab Haryana Himachal पर। मैं मनोज श्रीवास्तव। हरियाणा सरकार कोरोना से निपटने के लिए हर संभव कदम उठा रही है, लेकिन समाज की भागीदारी के बगैर सरकार की किसी भी प्रयास को नहीं मिल सकती है सफलता। और आज आपको हरियाणा के भिवानी और नारनौंद के गांव की तस्वीर और कोरोना के प्रति उठाए गए कदमों की जानकारी देंगे। कहानी दो गांव की है, जहां एक गांव लॉकडाउन को पूर्ण रूप से लागू कराने की कोशिश कर रहा है, वहीं दूसरी ओर यह दूसरा गांव न तो कोरोना नियमों की पालना करा रहा है और साथ ही लॉकडाउन को मानने से साफ इनकार कर रहा है। दोनों ही गांव की तस्वीरें अलग-अलग हैं और इन दोनों गांव की तस्वीरें आपको हम बताते हैं कि अलग-अलग कैसे नियम कायदे तय किए गए हैं। यहां पर कोरोना का कितना ख्याल और कोरोना को लेकर कितनी लापरवाही इन दो गांवों में ये तस्वीर नजर आती है। फैसला सरकार का एक, लेकिन इन दोनों के अमल करने पर अलग-अलग राय गांव की। बात पहले नारनौंद की। यहां गांव मसूदपुर की पंचायत ने सरकार और कोरोना को दरकिनार करते हुए लॉकडाउन के नियम नहीं मानने का फैसला लिया। गांव वालों का तर्क है कि कोरोना जैसी कोई बीमारी है ही नहीं, इसीलिए गांव में सभी दुकानें खोली जाएंगी और किसी भी पुलिसकर्मी को गांव में नहीं आने दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ भिवानी की एक पंचायत बिल्कुल इससे उलट कोरोना को लेकर जागरूकता दिखाते हुए कई अहम फैसले ले रही है। पंचायत ने फैसला लिया, गांव में सामूहिक रूप से हुक्का पीने और ताश खेलने पर पूर्ण पाबंदी रहेगी। गांव के सामाजिक लोग मास्क लगाएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग रखेंगे और वैक्सीन लगवाने के बारे में सामाजिक जो सदस्य हैं वो लोगों को जागरूक करेंगे अपने स्तर पर भी। और अगर कोई भी नियम तोड़ता है तो पुलिस को शिकायत की जाएगी उस शख्स के बारे में जो कोविड नियमों का उल्लंघन कर रहा होता है। तो ये अंतर है एक ही फैसले को लेकर हरियाणा के दो गांव में अलग-अलग तस्वीरें इसकी सामने आई हैं और दो गांव की दास्तां है। लेकिन कोरोना से ऐसी स्थिति में कि जब सरकार का फैसला एक, स्वास्थ्य विभाग का फैसला एक, उसको अमल करने के तरीके अलग-अलग हो जाए, अमल में लाने न लाने को लेकर दो राय बढ़ जाए, तो फिर वाकई कह सकते हैं कि कोरोना से ये जंग आसान नहीं है। तो दो गांव की दास्तां आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं और एक जगह लॉकडाउन का शत प्रतिशत पालन किया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ इसको मानने से इनकार किया जा रहा है। और इन दोनों गांव के लोगों के अपने अपने तर्क क्या हैं, ये भी आपको सुनना चाहिए।
मसूदपुर के अंदर समस्त ग्रामवासियों ने छत्तीस बरादरी ने ये फैसला लिया कि प्रशासन को घुसने ही नहीं देंगे, ना कोई डॉक्टर को यो कोविड उन्नीस लगाया जो हमने उठा दिया है पूरे ग्रामवासियों ने एकमत होकर के। जो हिसार किसानों पर लाठी चार्ज हुआ उसके कारण हमने ग्राम में फैसला लिया यो।
ये निर्णय गांव ने सर्वसम्मति से किया है कि हर जाति से 25-30 आदमी बस स्टैंड पर रहेंगे जब तक ये मामला चलता रहेगा। हम किसी भी पुलिस प्रशासन को गांव के अंदर एंट्री नहीं करने देंगे। इसलिए हमने ये भी निर्णय लिया है, हमारे गांव में कोई कोरोना सेंटर की आवश्यकता नहीं है, हर व्यक्ति स्वस्थ है।
मरे मरेंगे नहीं तो हम घर फूक देंगे। बॉर्डर पर हुए भी मारे हैं, दिल्ली बैठे हुए भी मारे हैं, तो उनका के मरेगा? हमारे घर मरेंगे तो हम हमारे घर फूक तो देवांगे। सारा में जावा अस्पताल में गाल के लफाफा में लुगाई की जगह मनुष्य दे दे, मनुष्य की जगह लुगाई दे दे।
ये कोरोना मान लिया है, लेकिन इतनी को नहीं कि हाथ लाते कोरोना फैल गई। कोरोना होगी उस तो हम दूर चले जाएंगे। अगर मैं चैलेंज करता हूँ हिसार के अंदर कोरोना केस है, मैं उसके दौर रहूंगा, उसकी रक्षा मैं करूंगा। और ना मैं डरता, मैं मौत तो डरता को नहीं, किसी भाई की जान बचे नहीं, उसकी रक्षा नहीं करांगे तो वो मरेगा। छोटी छोटी दुकान है, किसी के घर फ्रूट को नहीं होता, बोल दे डॉक्टर फ्रूट खा कर, खाना ना खाया कर, फ्रूट ले जाए कितने पुलिस वाले आवे दो सौ रुपया में भेजे ना कोई पर्ची देंदे, कमाल है।
गांव के सभी प्रबुद्ध व्यक्तियों ने एक सलाह मिलाई और इकट्ठे हुए, जिसमें ये फैसला लिया कि गांव को कोरोना महामारी से इस गांव को कैसे बचाया जाए।
कोरोना की बीमारी चल रही है, हमारा गांव में हम खाना पीना ठीक ठाक करा हाँ, हमारा गांव में कोई बीमारी को नहीं। और जो टेस्ट हो ये करवाने चाहिए, हम भी करवावा हाँ और करवाए हैं बहुत गणा ना, और आगे भी करवावांगे।
अपना साफ सुथरा खावा पीवा हाँ, बचा हाँ इधर उधर से थोड़ी दूरी भी रखा अपनी। फिर भी सरकार ने ये करना चाहिए, थोड़ा बहुत गांव में स्प्रे वगैरह का कुछ न कुछ साधन करना चाहिए।
कोरोना आता है तो उसको एडमिट होना चाहिए मेडिकल में, और अगर टेस्ट में कोरोना नहीं दिखता तो उसको जो है ना घर में, अपने घर में रहना चाहिए, लोगों से दूर रहे और अपना, अ, मास्क वगैरह ढाठा मार के यानी गमछा वगैरह बांध के रहे।
सारे इकट्ठे हुए संतरा ये छिड़कने लग रहे हैं और हांड हांड के ने बच्चा तो सब समझाओ हैं, अब भाई अपनी दूरी रखो, मास्क पहनो, इकट्ठे ना हो, का पानी को बंद करो, इकट्ठे हो के नहीं, और ये अपनी खुद की सेफ्टी खुद न करनी पड़ेगी जनाब।
उधर पंचायत के फैसले के बाद मसूदपुर गांव में इसका असर दिखना भी शुरू हो गया है। गांव में दुकानें खुल चुकी हैं। लॉकडाउन में गांव में काफी चहल पहल नजर आई है। पंचायत ने गांव के कोविड केयर सेंटर को हटाने का भी फैसला लिया था और इसे भी हटा दिया गया है।
फिलहाल इस वक्त मैं हिसार के मसूदपुर गांव में मौजूद हूं। मसूदपुर के बारे में अगर बात कर ली जाए तो कल यहां पर जिस तरह से पंचायत हुई थी और पंचायत ने यही फैसला लिया था कि अब जो है इस गांव में किसी तरह के लॉकडाउन के नियमों की पालना नहीं होगी। उसका असर किस तरह से गांव में देखने को मिल रहा है। फिलहाल अगर मौजूदा माहौल की बात कर ली जाए तो गांव में पहले की तरह ही हलचल नजर आ रही है। कुछ लोग जो है वो पशुओं को चराने के लिए और पानी इत्यादि पिलाने के लिए घरों से बाहर लेकर निकले हैं। वहीं अगर पूरे गांव के माहौल की बात कर ली जाए, यहाँ पर किसी तरह की कोई नाकेबंदी नहीं है। जिस तरह से पहले रूटीन में आवाजाही थी उसी तरह की आवाजाही जो है यहाँ पर नजर आ रही है। तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं कि ये गांव की तरफ यानी कि जो सुलखनी से होता हुआ रास्ता मसूदपुर की तरफ जाता है, ये वो रास्ता है। आम दिनचर्या की तरह ही यहाँ पर लोग, लोगों की हलचल जो है वो नजर आ रही है। वहीं इस स्कूल के पास यानी कि राजकीय मॉडल संस्कृति प्राथमिक स्कूल के बिल्कुल ठीक सामने के माहौल की बात कर ली जाए, जो एक तरह से तालाब का एरिया है, जलघर का एरिया है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि पशुओं को पानी इत्यादि पिलाने के लिए कुछ लोग यहाँ पर पहुंचे। कुल मिलाकर जिस तरह का ऐलान ग्रामीणों की तरफ से किया गया है कि लॉकडाउन की किसी भी सूरत में पालना नहीं की जाएगी, उसका असर जो है गांव में होता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि गांव ने यह भी फैसला लिया है कि शादी ब्याह इत्यादि पर भी कोई रोकथाम नहीं रहेगी। साथ ही साथ जो गांव में दुकानें हैं वो भी खुली रहेगी। तो कुल मिलाकर इसका असर जो है मसूदपुर यानी कि जो हिसार जिले के एरिया में पड़ता है उस गांव में पड़ता नजर जरूर आ रहा है। कैमरा पर्सन राजेंद्र कुमार के साथ रोहित कुमार, जी मीडिया, हिसार। इस वक्त मैं हिसार के मसूदपुर गांव में मौजूद हूं। मसूदपुर के इसी स्कूल में क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था, लेकिन जिस तरह से लॉकडाउन को लेकर इस पंचायत ने खासा फैसला लिया है कि अब किसी तरह से लॉकडाउन के नियमों की पालना नहीं की जाएगी, उसी के मद्देनजर क्वारंटाइन सेंटर को भी यहां से हटवा दिया गया है। इस तरह का फैसला भी कल पंचायत की तरफ से लिया गया था। बहरहाल अगर इस कैंपस की बात कर ली जाए तो इस स्कूल कैंपस में यानी कि जो प्राथमिक स्कूल है इसके कैंपस में ही क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था। फिलहाल इस रूम की अगर बात कर ली जाए तो ये जो दो रूम है इन दोनों कमरों को समायोजित करते हुए यहाँ पर सेंटर बनाया गया था। सामान जो है वो यहाँ पर रखा गया था, लेकिन फिलहाल की अगर बात कर ली जाए तो कल जिस तरह से पंचायत की तरफ से फैसला लिया गया उसके बाद यहाँ से तमाम सामान को जो है उठवा दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग को सामान जो है यहाँ से ले जाने के लिए बोल दिया गया था, जिसके बाद यहाँ से सामान ले जाया जा चुका है। बहरहाल स्कूल के जो यहाँ पर लोग रहते हैं, जो एक तरह से कर्मी हैं, उनसे बातचीत कर रहे थे। क्या सामान था जी पहले यहाँ पे और कब ले गए?
कल ले गए बेड बुड थे जी, चादर चुदर थी, गद्दे गद्दे थे जी।
हम्म, अच्छा, ले गए।
हाँ हाँ जी,
तो गांव वालों ने पंचायत करी थी?
इकट्ठा था, था काम।
अच्छा,
फिर हम थे को नहीं, हमने करा है इकट्ठे तो जी।
हम्म हम्म, ठीक है।
ठीक है, कुछ और लोग भी हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। जी क्या फैसला होया था जी, आपने सुनी तो होगी भाई, क्या पंचायत हुई थी, क्या होया था, सामान कौन कौन सा ले गए उड़ते?
हाँ, सुनी थी जी पंचायत का फैसला। हाँ जी, हम गाड़ को नहीं करन दिया और बेड थे गद्दे थे कल ठा ले गए जी।
अच्छा।
पंचायत।
अच्छा, पहले उरे कोई भर्ती भी होया था?
नहीं जी, को नहीं आए डॉक्टर को नहीं आए थे जी इतना।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, इतना बेड फिर दो दिन में बेड उल्टे ले गए जी।
मसूदपुर के ग्राउंड पर नजर आ रहा है, स्कूल को खाली करवा दिया गया और जो सामान था उसे भी यहां से उठवा दिया गया है। कैमरा पर्सन राजेंद्र कुमार के साथ रोहित कुमार, जी मीडिया हिसार। इस वक्त हम मौजूद हैं हिसार जिले के गांव मसूदपुर एरिया में। मसूदपुर हांसी के नजदीक का गांव है। फिलहाल जिस तरह से कल इस गांव में पंचायत हुई थी और पंचायत ने यही फैसला लिया था कि भले ही कोरोना कितना मर्जी बढ़ जाए लेकिन गांव वाले लॉकडाउन के किसी भी नियम की पालना नहीं करेंगे। इन ग्रामीणों के इस रुख की अगर बात कर ली जाए तो ग्रामीणों ने यह निर्णय इसलिए लिया है क्योंकि जिस तरह से हिसार में किसानों और पुलिस के बीच जो संघर्ष हुआ था उसमें काफी किसानों को चोटें लगी थी, उसी के विरोध में गांव वालों ने कल पंचायत करके ये फैसला लिया है। फिलहाल अगर गांव के माहौल की बात कर ली जाए तो आप तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं कि रूटीन में गांव के बस स्टैंड पर आवाजाही की प्रक्रिया जो है वो चल रही है, साधन भी चल रहे हैं। इसके साथ साथ अगर दुकानों की बात कर ली जाए, जिस तरह से पंचायत की तरफ से यही फैसला लिया गया कि गांव में कोई भी दुकान जो है वो बंद नहीं रहेगी, तमाम दुकानें खुलेंगी। उनका असर भी जो है बाजार पर, यानी कि गांव के जो छोटा बाजार है, बस स्टैंड है, उस पर देखने को मिल रहा है। मास्क की अगर बात कर ली जाए तो मास्क भी ग्रामीणों ने नहीं लगा रखा है। इसी तरह से कुल मिलाकर अगर पूरे गांव के माहौल की बात कर ली जाए, मसलन इस रास्ते से दूसरी तरफ जो कि हिसार से इस गांव को कनेक्ट करता है हांसी होकर, उस रास्ते पर भी आवाजाही पहले की तरह जारी है। कुल मिलाकर जो गांव वालों ने फैसला लिया है उसका असर जो है इस गांव में होता नजर आ रहा है। वहीं आपको बता दें कि नहीं कि गांव वालों ने यह भी ऐलान किया है कि किसी भी प्रकार से इस गांव में अब किसी को क्वारंटाइन भी नहीं करने दिया जाएगा। मसलन जो क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं उसको भी यहां से उठवा दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर पंचायत ने जो फैसला लिया है उसका असर मसूदपुर गांव में ग्राउंड पर भी नजर आ रहा है। कैमरा पर्सन राजेंद्र कुमार के साथ रोहित कुमार, जी मीडिया हिसार।
तो हमारे संवाददाता रोहित ने ग्राउंड रिपोर्ट्स आप तक लेकर लाने की कोशिश की है और इसमें यह वाकई समझ में आती है बातें कि जो नियम कायदे सरकार ने तय किए हैं उसको बिल्कुल धता बता दिया गया है हिसार के इस गांव में। दूसरी तरफ हमने आपको भिवानी के गांव की भी खबर दिखाई है, वहां शत प्रतिशत कैसे पालन हो लॉकडाउन का, सरकार के नियमों का, उसका ख्याल रखा जा रहा है। हम इन दोनों ही खबरों और तस्वीरों पर और डिटेल्स के लिए रुख करेंगे, जानकारी के लिए रुख करेंगे हमारे संवाददाता रोहित का इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। रोहित।
एक तरफ हिसार के इस गांव का जिक्र, दूसरी तरफ हमने भिवानी के गांव का जिक्र किया। बिल्कुल अंतर, सरकार का फैसला एक, स्वास्थ्य विभाग का फैसला एक, और दुनिया कह रही है, वैज्ञानिक कह रहे हैं कि एक ही उपाय है, आप नियमों का सख्ती से पालन कर लीजिए कोविड नाइन्टीन का, अगर कोरोना से बचाव करना है तो। और उसी के दरमियान ये तमाम नियम कायदे कैसे देखते हैं, क्योंकि यहां की हकीकत को भी आपने देखा और भिवानी की जो तस्वीर है वो भी आपने देखा सुना, कैसे देखते हैं और इस परिस्थिति में आखिर कोरोना से ये जंग कैसे आसान होगी?
देखिए मनोज, अगर कोरोना से चल रही जंग की बात कर ली जाए तो अब जो है कोरोना के मामले ना सिर्फ शहरी इलाकों में साथ ही साथ ग्रामीण इलाकों में भी बढ़ रहे हैं। लेकिन जिस तरह का फैसला मसूदपुर गांव की पंचायत ने लिया वो अपने आप में हैरान कर देने वाला है, क्योंकि अगर इस पूरे पहलू की बात कर ली जाए तो जिस तरह से पंचायत की तरफ से यही फैसला लिया गया है कि अब जो है लॉकडाउन के नियमों की पालना जो है गांव में नहीं की जाएगी। हालांकि पहले भी नियमों में ढिलाई कहीं ना कहीं गांव में गांव में देखने को जरूर मिली है, क्योंकि जितनी सख्ती शहरी इलाकों में देखने को मिल रही थी वैसी सख्ती ग्रामीण इलाकों में अभी भी अछूती रही है। लेकिन जिस तरह का फैसला इस पंचायत की तरफ से लिया गया है कि जो क्वारंटाइन के लिए जो सेंटर स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बनवाए गए थे उनको भी यहाँ से उठवा दिया गया है, तो ये कहीं ना कहीं चिंता की बात जरूर है, क्योंकि इस गांव के आसपास या फिर हिसार जिले के अगर आंकड़ों की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि हिसार जिले के दायरे में आने वाले कुछ ग्रामीण एरिया ऐसे हैं जिनमें रोजाना जो है एक दो से तीन तक मौतें हुई हैं। और अगर पूरे आंकड़े की बात कर ली जाए तो हफ्ते के अंदर ही पंद्रह से बीस लोगों की मौत जो है एक ही दिन में देखने को मिली है। हालांकि ये पुष्टि नहीं हुई कि उनकी मौत कोरोना से हुई या किस तरह से हुई, लेकिन तर्क यही दिया गया ग्रामीणों की तरफ से कि एक बुखार जो है गांव में फैला था उसके चलते ये दिक्कतें हुई।
हालात तो बदतर हो रहे हैं ना रोहित, मान लीजिए ये पुष्टि हो करने में स्वास्थ्य विभाग थोड़ा वक्त ले ले, स्वास्थ्य विभाग इसको तय करेगा कि कोरोना से हुई या नहीं, लेकिन हालात बदतर हो रहे हैं ये मानने में तो इनकार नहीं है, इस बात को हम इनकार नहीं कर सकते हैं। तो क्या ये ऐसी तस्वीर नहीं है, ये दोनों तस्वीरें जिस पर सरकार को, स्वास्थ्य विभाग को संज्ञान लेना होगा, जल्दी करना होगा?
देखिए मनो देखिए मनोज, मैं उसी बात पर आ रहा था, लेकिन भले ही स्वास्थ्य विभाग की तरफ से पुष्टि होने में देरी हुई हो, लेकिन अगर आंकड़ों की बात कर ली जाए तो जो अभी हाल ही में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सैंपलिंग ली गई है उसमें भी सात फीसदी आंकड़ा जो है वो पॉजिटिव दरों का सामने आया है, यानी कि ग्रामीण एरिया में भी अब कोरोना ने अपना पांव पसारना शुरू कर रखा है। लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह से मसूदपुर की पंचायत ने यह फैसला लिया, ये अपने आप में हैरान कर देने वाला है। वक्त ऐसा है कि हमें सावधानी रखने की जरूरत है और जिस तरह की परिस्थितियां बन रही हैं उससे निपटने के लिए ना सिर्फ सजग होने की जरूरत है, साथ ही साथ तमाम एहतियात की पालना करने की भी जरूरत है। लेकिन दूसरी तरफ गांव की तरफ से साफ ऐलान कर दिया गया है कि किसी भी तरह से ना तो लॉकडाउन के नियमों की पालना होगी और ना ही किसी को क्वारंटाइन करने यहाँ पर दिया जाएगा। तो ऐसे में सवाल यही उठता है कि अब किस तरह से इस स्थिति से निपटा जाएगा, क्योंकि जब लोग ही साथ नहीं देंगे, जब लोग ही इस तरह की बात करने लगेगी तो अकेली सरकार भी क्या कर पाएगी। बहरहाल सरकार की तरफ से अब इस पूरे गांव को लेकर क्या कुछ कदम उठाए जाते हैं ये नजर रहेगी। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की स्टेटमेंट की बात कर ली जाए तो उनकी तरफ से यही कहा गया है कि ग्रामीणों को समझाया जाएगा। वहीं आज भी ग्रामीणों की तरफ से यही कुछ कहा गया है कि उनका फैसला अडिग है और जिस तरह की स्थिति मैंने आज गांव का दौरा किया और वहां पर देखने को मिल रही थी, तमाम नियम कानून जो एक तरह से लॉकडाउन के लिए बनाए गए थे वो कहीं पर भी नजर नहीं आ रहे थे, इस तरह की स्थिति थी। फिलहाल एडमिनिस्ट्रेशन का क्या रुख रहता है और किस तरह से ग्रामीणों को समझाया जाता है ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जिस तरह के फैसला इन्होंने लिया है ये अपने आप में चिंता की बात है।
ये वाकई चिंता की स्थिति है और मुझे लगता है रोहित की भिवानी से जो शत प्रतिशत लॉकडाउन लगाने का फैसला लिया गया पंचायतों की तरफ से, ताश खेलने पर पाबंदी, नशा करने पर पाबंदी है, कोई अगर नियम तोड़े, मास्क ना पहने तो पुलिस को शिकायत दे देंगे। वो भिवानी की पंचायत का फैसला सबक लेने वाला एक घटनाक्रम है जिससे लोगों को सबक लेना चाहिए कोरोना से लड़ाई के, के, के लिए। रोहित
देखिए मनोज, अगर ना सिर्फ भिवानी की, साथ ही साथ आपको जींद के एक गांव के भी बताना चाहूंगा कि जींद में भी इसी तरह का फैसला जो है कल लिया गया है। आपको बता दें कि जींद जिस गांव में, जींद के जिस गांव ने ये फैसला लिया है उस गांव के हालात ये थे कि वैक्सीन लगवाने तक से उस गांव के लोगों ने मना कर दिया था, लेकिन जब गांव में मौतें मौतें होने का सिलसिला शुरू हुआ उसके बाद ग्रामीणों ने पंचायत बुलाई और फैसला यही लिया गया कि क्यों ना इस कोरोना महामारी से निपटने के लिए जो भी एहतियात योग्य कदम है उनको उठाया जाए।
जी
तो अब वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसी तरह से अगर सिरसा जिले की बात कर ली जाए तो सिरसा जिले की एक पंचायत ने भी इसी तरह का निर्णय लिया। उन्होंने ये तय किया है कि गांव में अगर कोई बाहरी व्यक्ति आता है तो उसका पहले कोविड टेस्ट किया जाएगा, अगर वो पॉजिटिव मिलता है तो उसको क्वारंटाइन किया जाएगा और उसी के बाद जो है आगे की प्रक्रिया चलेगी।
बिल्कुल
वहीं दूसरी तरफ अगर भिवानी की बात कर ली जाए तो भिवानी ने भी सराहनीय कदम उठाते हुए इस तरह के फैसले लिए कि सार्वजनिक स्थलों पर ना तो ताश खेलने दिए जाएंगे और ना ही हुक्का इत्यादि पीने, पीने दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर कुछ पंचायतें ऐसी हैं जो एक मिसाल के तौर पर सामने आ रही है और कुछ पंचायत कह लीजिए या फिर कुछ तथाकथित ग्रामीण ऐसे हैं जो इस तरह के फैसले लेकर पूरे सिस्टम पर सवाल उठा रहे हैं और ना सिर्फ खुद का बल्कि औरों की जान को भी जोखिम में डालने का काम कर रहा है। अब देखना होगा कि प्रशासन इन तमाम पहलुओं को लेकर किस तरह के कदम उठाता है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया रोहित आपका तमाम डिटेल्स के लिए, ग्राउंड से तमाम तस्वीरें दिखाने के लिए और सच सामने लाने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। तो दो गांव की तस्वीरें हैं और दोनों ही एक तरफ एक ऐसा फैसला जहां पर कि लोग नजीर बन जाए कोई फैसला, लोगों की बातें, और दूसरी तरफ एक ऐसा फैसला जहां कोरोना के लिए बड़ा खतरा पैदा हो जाए।